कोस्ट No.2 कि इन्जिनरं के वीधारती राचेल के दवारा एक पत्ती Murphy की Vaidant के सीड का परयूग गरते हुए एक pensando and chemical बनाने लिगए है जिरेन के विदार्थी को क्या किया गया है कि पत्ति अल्मुनियम सीट के द्वारा क्या बना एक मॉडल का ब्यास तीन सेंटीमीटर द्वारा के पास 12 सेंटीमीटर तीमीटर यानि संखुक यह चाही यह वाला भात में दो चाही और यहां भी आपका दो के पास तो रचेल द्वारा बनाए गए मॉडल की अंतर्विष्ट हवा का इतन ग्याद कीजिए मत्ति इसमें कितना हवा आपाएगा उसका इतन एं तीनों का इतन जो देंगे दुगो संकु का और एक बिलन का यहाँ आगे का रहा है कि यह हमा लिजे कि मॉडल का आंतरिक और बाहरी विमाय लगभग बराबर है क्योंकि पतली अलमुनियम के सीट से बना है तो उसमें उसको नहीं लिया जा रहा है कि अंदर बाहर से कोई फर्क नहीं पड़ता है दुनों तरप से विमाय से माने यानि कि यह पतला अलमुनियम का सीट है इसलिए यह कह रहा है कि आंतरिक और बाहए विमाय लगबाग बëराबर है। चली निदे हैं, तो शुरू करता है संकु से, संकु की त्रिजया, संकु की त्रिजया, यानि कि आर कैसे हो जागा, तो तीन में दो से भाग करना बना ब्यास का अधा, यानि की हो जाएगा 1.5 cm, ठीक है, संकू की उचाई, यानि की small h माल लेता है 2 cm, यहां न उचाई 2 cm, चलिए, अचा संकू की तीरियक उचाई से इसमें कोई मतलब नहीं, क्योंकि आयता है न, 1 by 3 pi r square h होता है, चलिए अब चलते हैं बेलन पे तो बेलन की बेलन की तेज़िया तो बेलन की भी तेज़िया वही हो जाएगी जो संकू की है 1.5 cm बेलन की उचाई बेलन की उचाई बेलन की उचाई इसको हम लोग बड़ा एच से सुजित कर रहा है बिलन की उचाइए कैसे निकालेंगे तो टोटल लंबाई जो है इसकी मोडल की टोटल लंबाई 12 cm मैं से ये संकू की उचाइए दोनों घटा देंगे, यानिकी दो सेंटीमीटर घटा देना होगा यानि 12 सेंटीमीटर और माइनस का 4 सेंटीमीटर यानि कि यहां से जो चाहिए आ गई वह 8 सेंटीमीटर हो गई बेलन की हमें क्या निकालना है कि मॉडल में अंतर्विस्ट हवा का आयतन अंतर्विस्ट हवा का आयतन तो कैसे निकालेंगे लिखेंगे बेलन का आयतन प्लस दो गुना संकू का आयतन तो बेलन का आयतन क्या हो जगा तो पाई आर स्कूर एच एच के जगाँ बड़ा एच लेंगे क्योख संकू क्यू चाहिए बड़ा एच से सुजित किया है प्लस दो गुना स्वारी बेलन क्यों चाहिए बड़ा इसे है अच्छा संकू क्या हो जागा वन बाई थ्री पाई आर एसक्वाइर इसके लिए स्मॉल एच्छा ना संकू के लिए देख रहा ना चलिया आगे इसको सॉल्व करते हैं हम लोग तो यहां पहले कॉमन कर लिया ज यहां एच बच्छेगा और प्लस टू बाई थ्री यह स्मॉल एच यहां बच्छागा चलिया पाई की जगा बाईस बट्टा साथ आर का मान आपके पास है 1.5 इंटू में 1.5 बड़ा एच है आपके पास 8 प्लस दो बट्टा 3 गुना में 2 सेंटीमीटर क्यूब चलिया 1.5 अंदर LCM ले ले क्या 3 LCM होगा चलिया यहां 24 आ जाएगा और प्लस उपर चार है 22 बट्टा सॉरी 22 बट्टा साथ गुना 1.5 गुना में 1.5 गुना में यह जुड़ जागा ना तो 28 बट्टा 3 सेंटीमीटर क्यूब तीन से यह कर जाएगा 0.5 बार में ठीक है और साथ से इसको कर देंगे चार बार में इन सब से गुना कर दिजिए तो आपका जाएगा 66 सेंटीमीटर क्यूब यहां से आए तना जाएगा हवा का चलिए को